हेलो दोस्तों मैं साव साव चनल मैं स्वागत हैं आज हम बात करेंगे जूविलाट फूड श्टॉक के बारे में जूविलाट फूड का स्टॉक का चार्ट अनलाईज करेंगे और उसका ट्रेंडिंग बताएंगा उसका टार्गेट पी इस विडियो में बताएंगे चलते हैं इस वीडियो में तो अभी हम जुबिलान फूर्ट का चार्ट देख रहे हैं वांटेंग इंडल का चार्ट सिक्स मोंद का चार्ट है हम पीछे का कैंडल देख सकते हैं पीछे का जो ट्रेंड बना है बुलिश्य ट्रेंड है पॉजिटिव ट्रेंड अब पिछे से चाहिए या थोड़ा इंतिजर करना चाहिए इस वीडियो मों हम बताई तो अभी पहले इसको पहले हम देखेंगे पिछे का स्ट्राटेजी क्या है जूबिलान फोंड का पिछे का स्ट्राटेजी क्या है फिसे मतलब यहां से लेकर मैं जो अभी गा जो प्रैस लोई 3,800 प्राइस से लेके कितना बार वो हाई बनाया कितना बार लो तुड़ा है अब लो टू हाई केसे बना रहे है वो इस चार्ट में हम देखेंगे तो अभी जो चार्ट देख पर है पिछे जो हाई बनाया है था 4,000 के आसपास में यहां पर हाई बनायता है यहां से करेक्शन दिया अभी दूबरा करेक्शन खतम करके दूबरा बुलिश टेंड में आया है तो यहां से हम देखना है इस प्राइस से और निच्चे ना गिरे अगर निच्चे गरता है तो आपका सब्सक्राइगा 3,500 में सब्सक्राइगा 3,500 अगर ब्रेक आउट होता है तो यह कम से कम 3,000 और 340 पाइट और निच्चे गिरने का सभावल रहता है क्योंकि यहां 3,000 लाज सब्सक्राइग कि ट्रेंड बुलिश से तो आपको ध्यान दलाए 3,500 आपका सब्सक्राइगा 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 3,500 आपका सब्स दे रहा है थोड़ा सा आप इंतिजर करना चाहिए 3,800-4,000 के बीच में जो बन रहा है strategy उसी बीच में थोड़ा डेंजर लग रहा है क्योंकि वहां से थोड़ा correction आ सकते हैं आप सबसे बढ़े हैं अगर यहां से थोड़ा करेक्शन आता है 3,700 के आसपास पर वहां से बाइक करें वहां से आप बाइक करके 4,000 का सबसेल कर दिए क्योंकि वहां से 300 आपका अराव से बिल जाएगा जिन्तों अगर यह 4,000 उपर ब्रेक आउट देके अगर सबस्टेंज कर दिया तो यह कम से कम 4,500 और 5,000 के पास आराव से पहुंच जाएगा और इसे ही देखा जेते हैं डाबलू पाटन के जैसे बन रहा है यहां पर और डाबलू पाटन का मतलब यहां पहले बार जो हाई गया था 4,500 तो यह 4,500 यहां से भी जा सकता है आपको यह धाय देने अगर 4,000 के पास अगर ब्रेक आउट दे के रुख गया एक दो दिन तो इसका मतलब यह डाबलू पाटन बलाने के लिए कुशिस करेगा और यह और एक ट्रेन नेया ट्रेन में जाएगा तो यह रहा जुबिलन फूर्ड का स्टाटाजी स्टॉक के बारे में बता दिया जुबलन फूर्ड में कहां सेंट्री ले थोड़ा सा अगर इंतिजार कर लेंगे तो आप ले सकते निचे से 3,700 के पास अगर इंतिजार नहीं होता है तो यही यही आसपास प्राइस में आप लीजिए कि द्याम देना है अगर जल्दबाजी में आप बेचना चाहेगे तो 4,000 में बेचिए अगर इंतिजार करके लांग ट्रम व्यू में बेचना चाहेगे तो आप 4,500 के पास में बेच सकते तो यह रा स्टाटाजी यह जुबलन फूर्ड के स्टॉक है तो कैसारा वीडियो लाइक कमेंट शेयर और के साथ फ्रेंशीब करके रोकिए थैंक यू दोस्तों